असलामुलेकम दोस्तों मैं हूँ मास्टर शाहिद आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल स्विंग मिशीन मास्टर दोस्तों यह हमारे पास चोकी की बटन मिशीन है इसका मॉडल नमबर है MB 373 आज हम इसके निडल बार की हाइट लोग पर टैमिंग और यॉक्स्टेट की मकमल सैटिंग सीखेंगे जी तो दोस्तों वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और बढ़ते हैं वीडियो की जानिव सबसे पहले हम निडल बार की हाइट सेट करेंगे निडल बार की हाइट 12 से 13 मीली होनी चाहिए यह लूपर की जो 9 ना यह वाली बिलकुल फाइन होनी चाहिए इस पर किसी किसम की कोई खराश वगरा नहीं होनी चाहिए अब हम इसको न यह लूपर होल्डर में लगाएंगे यह वाला सुकुरू जो है न यह लूपर के इस काटिप के ऊपर आना चाहिए इसको पूरा ऐसे आगे लेका जाना है ऐसे अब यह वाला जो शुकुरू है इसको हम टाइड कर देते हैं अब हम आपको नीचे से इसकी हाइड चेक करवाते हैं यह जो यह फासला आप देख रहे हैं यह देर से दो मिली होना चाहिए यह लूपर और निडल का अब हम इसकी लूपर और नीडल की टाइमिंग करेंगे यह जो आप देख रहे हैं नीडल का सुराख इससे उपर देड़ से दो मिली देड़ से दो मिली उपर से नोक गुजरनी चाहिए लूपर की नोक यह जो निडल का काटो होता है तकरीबन इसके सेंटर से गुजरनी चाहिए यह थोड़ी सी नीचे है तो यह वाले जो सुक्रू जो है ना हम इनको लूज करेंगे हलके हलके से लूज करेंगे और यहां से थोड़ा सा लूपर को फारवड कर लेते हैं ताकर लूपर की नोक जो है नीडल के जहां से हम टैमिंग करते हैं जिस काट पे उस काट के सेंटर में चली जाए और यह आप देख रहे हैं कि थोड़ इसी जैदा हो गई है अब थोड़ इसे हम इसको ना रवर्स कर लेते हैं थोड़ा सो लूपर पीशे की जानब कर लेते हैं हम यह बिलकुल प्रिफेक्ट हो गई यह तो इसकी अपडोण की होगी ना अब हम इसकी निरल की टैमिंग सेटे करेंगे लूपर के दिरम्यान जो फासला आना इसको खतम करेंगे जिह बिलकुल खत्म होना चाहिए लूपर outlined और निडल के दिलम्इान फासला नही होना चाह ठीक है यह लूपर की निडबर हाइट और लूपर की टाइमग हो गई है और यह दोनों सो कुरू जो हमने लूज किये थे इनको टाइड कर लेते हैं यह निडल गाइड है यह यहां से बेलकुल फाइन होनी चाहिए कोई खराश वगरा नहीं होनी चाहिए अब हम इसको मिशीन पर लगाते हैं और आपको इसकी टाइमिंग बताते हैं कि इसकी टाइमिंग कैसे करते हैं कि यह आप देख सकते हैं कि जब लूपर की नोक नेडल के बलकुल बराबर होना जहां पर हम टाइमिंग करते हैं तो यह जो इसका फासला है नेडल और नेडल गाइड का बिलकुल माइनर सा होना चाहिए बिलकुल टाच नहीं होनी चाहिए माइनर सा फासला होना चाहिए यह आप देख सकते हैं बिलकुल माइनर सा अब यह निर्ल गाइड का जो हम स्कुरू हो है ना इसको टाइड कर देते हैं यह योग स्लाइड है और यह बिल्लकुल इसी हिस्से से फाइन होनी चाहिए को खराश विगरा नहीं होनी चाहिए अगर यहां से यह फाइन नहीं होगी तो फिर प्रॉब्लम करेगी आसे लगानी है यह आप ने ओपने ऐसे टेड़ी नहीं लगानी यह इसका इससे लगानी सीदी के थीक है एक हाथ से आपने उपर से जोग स्लाइड को पकड़ना है उबिल्लिक नीचे गिरना जाए ऐसे पकड़ और यह इसकी केम है कि इससे आप इसकी सेटिंग करेंगे योग स्लाइड की यहां से हम इसकी फ्रेंट बैक की सेटिंग करते हैं योग कि यह दोनों से कुरू हम लूज कर लेते हैं कि यह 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 वाली केम को हम थोड़ा आगे करेंगे यह आप डॉट निशान देख रहे हैं और यह ने इस पर डॉट का निशान है ठीक है इन तीनों को हम बैलंस कर देंगे तो अब हम जो यह वाला है ना इसको आगे पीछे भी कर सकते हैं यहां पर नीडल जुब है ना योग स्लेट से जैदा दूर भी नहों और ठाच भी नहों ठीक है ज्यादा फासला होगा तो मिसंग करेगी और ज्यादा नजदीक होगी तो फिर योग स्लैड खराब हो जाएगी ठीक है अब यह दोनों सुक्रू हम टाइट कर देते हैं और यह इसकी केम है जो योग स्लैड को लेफ्ट राइट मुमेड देती है लेफ्ट राइट की सैटंग हम इदर से करेंगे जब नीडल नीचे जाती है और उपर आती है तो यह इस केम की सैटंग होती है वो यह दोनों सुक्रू हम लूज कर लेते हैं क्योंकि यह तकरीबन हाफ मीली फारवड है तो इसको हम बैक कर देते हैं यह आप देख सकते हैं कि मैंने हलकी इसी हाफ मीली इसको पीछे किया है तो अब मैं आपको ना इदर यह जो नीडल गाइड है यह खोल कर इसकी ना इन आउट चेक करवाऊंगा कि हमारी जोक स्राइड आने जो वो जब नीडल नीचे आती है तब भी उसी जगह से आनी चाहिए और जब वापस जाएगी तब भी उसी जगह से वापस जानी चाहिए यह आप देख सकते हैं यह नीडल नीचे आ रही है यह देखें योक स्लैड के उसी हिस्से से नीचे आ रही है और जब ये वापस जाएगी न ये देखें उसी हिस्से से वापस जाएगी ये इसकी perfect timing है ठीक है तो अब ये जो screw है न हम इसके अच्छी तरीके से tight कर देते हैं कि ये हमारे निटलबाद की हाइट और लुपर की timing और यॉक्स लैड की timing हो गई है जी तो दोस्तों आप बेटन लगा कर चक करते हैं कि देख सकते हैं बलकर ठीक लगा कि ये देखें ठीक है और ये नीचे से बिलकूल साफ है कोई कुछ है बगहरा नहीं हो ठीक है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्दा हाफिज